अगर एक लड़की अपने मर्जी से एक दलित लड़के के साथ शादी करती है जो गैर दलित है, तो उसके बारे में ये BJP RSS वालों की क्या है? आज तक इन्होंने एक शब्द नहीं बोला, ये जाति प्रथा के साथ है, ये Manuvaad के साथ है, ये Manusmriti के साथ है, कौन सा धर्म इस जाति प्रथा को स्वीकृति देती है, उसके बारे में वो क्यों नहीं बोलते हैं? ये मैं आज भी मानती हूं कि ये पूरा जो controversy है, ये पूरे तौर पर BJP RSS अपने गलतियों को छिपाने के लिए, मुख्य मुद्दे को छिपाने के लिए, वो जनता को डाइवर्ट करने के लिए ये सब उठा रहे हैं। अब सभी जानते हैं कि BJP और जाति प्रथा के बारे में ये खुद ही फंसे हैं। अभी जो उनकी RSS की लीडर है वो कह रहे हैं कि 2000 से पुराने जाति प्रथा जो है ना, जिसमें दलितों के खिलाफ, आदिवासियों के खिलाफ एक पूरा जो है खड़े थे और भेदभाव का पूरा ढांचा था, इसके लिए हम उसके खिलाफ। तो अभी BJP लीडर उसके बारे में क्या कह रहे हैं? आज तक इन्होंने एक शब्द नहीं बोला, ये जाति प्रथा के साथ है, ये Manuvaad के साथ है, ये Manusmriti के साथ है, कौन सा धर्म इस जाति प्रथा को स्वीकृति देती है, उसके बारे में वो क्यों नहीं बोलते हैं? उसके बारे में तो बोले, उसके बारे में वो क्यों चुप है? अगर एक लड़की अपने मर्जी से एक दलित लड़के के साथ शादी करती है जो गैर दलित है, तो उसके बारे में ये BJP RSS वालों की क्या है? तो ये जो उनकी दोहरी नीति है जाति प्रथा के बारे में, ये जाति प्रथा का बचाव के लिए खड़े हैं, ये जाति प्रथा जो Manuvaad का केंद्र है उसके बचाव के लिए खड़े हैं, इसीलिए ये सारे controversy वो तैयार कर रहे हैं।